Exercise 7.1 का सेकंड जो क्वेश्चन दिया हुआ है ये वर्बल क्वेश्चन है, इसको आपको कहीं पर लिख के दिखाने की ज़रूरत नहीं है वाइट बोर्ड में, तो इसलिए मैं इसको वर्बली आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। ये दिया हुआ है give any two real life examples of congruent shapes. आपके लाइफ में ऐसे कौन-कौन सी चीज़ें आपने देखी है जो कि कॉन्ग्रुएंट शेप के हो। फॉर एग्जांपल मैं आपको अपनी तरफ से कुछ एग्जांपल दे देता हूँ। आप बोल सकते हो कि ईयर रिंग्स, जैसे आप ईयर रिंग्स देखोगे किसी के भी तो वो दोनों जो जो पेयर होते हैं वो दोनों कॉन्ग्रुएंट होते हैं, एक दूसरे के सेम साइज़ सेम शेप के होते हैं, ठीक है। और अगर दूसरा कोई एग्जांपल देखना चाहो तो आप नोटबुक के पेजेस बोल सकते हो। नोटबुक के पेजेस भी हमेशा सेम ही होते हैं। आ, आप मतलब सेम नोटबुक के, जैसे आप अपना नोटबुक देखोगे तो पहला पन्ना जो रहता है उसके पीछे दूसरा पन्ना छिपा होता है, उसके पीछे तीसरा पन्ना छिपा होता है। आप जैसे जैसे पेज पलटते जाओगे तो सारे पेजेस के साइज़ एक जैसे होते हैं। इसके अलावा और कोई अगर एग्जांपल देखना चाहो तो आप क्रिकेट के वुडन स्टंप्स के पेयर को बोल सकते हो। जो स्टंप होता है क्रिकेट का वो सारे स्टंप जो है एक ही साइज़ के होते हैं, तो पेयर आप ले सकते हो कि सारे के सारे पेयर जो है एक ही साइज़ और शेप और शेप और साइज़ के होते हैं, इसलिए वो भी एक दूसरे के कॉन्करेंट होते हैं। ऐसे और भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जो आप सर्च कर सकते हो, नेट में भी सर्च कर सकते हो या अपने रियल लाइफ एक्सपीरियंस के बेस में भी लिख सकते हो। तो इस वीडियो में बस इतना ही। 7.1 का जो सेकंड क्वेश्चन है इसको सिर्फ वर्बली एक्सप्लेन करना था मेरे को आपको, तो मैं कर चुका हूँ। नेक्स्ट वीडियो में इसका थर्ड क्वेश्चन देखेंगे।